लोग खुशी मना रहे हैं तो याद रखिए वो शेर कहीं गया नहीं है, वो शेर आएगा और फिर उसी जोश के साथ, दोगुना एनर्जी के साथ, और वो लड़ेगा और वो जवाब। बिहार का हीरो है, शेर है और शेर ही रहेगा, चाहे रवि भट्ट हो, राकेश तिवारी हो और मनीष कश्यप हो। अगर पत्रकार झुक जाएगा तो जनता की आवाज़ दब जाएगी और ये जनता की आवाज़ हम लोग दबने नहीं। कश्यप जी अपने धर्म का पालन किए हैं कि क्या उन वो रेप किए थे या क्रिमिनल थे वो, किस चीज़ के लिए उन्हें उनके घर पे कुर्की जब्ती हुई इतनी फास्ट? Son of Bihar जो पूरे देश का आवाज़ बना है, जो बिहार का आवाज़ बना है, जनता की सुख दुख के लिए हमेशा 24 आवर खड़ा रहा था, आज उसके पे टीम बन गई, उस पे एफआईआर हो गया। मैं यही कहना चाहती हूँ कि उन तमाम जो समाचार पत्रों के द्वारा जानकारी मिली थी हमारे माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को, उन पे एफआईआर क्यों नहीं?
अभी हमारे साथ महिला विकास मंच की Priyanka jha जी मौजूद हैं और इन इनसे एक बात हम करेंगे कि अभी बिहार में एक बवंडर मचा हुआ है। जैसे लगता है कि एक रेपिस्ट को, एक मर्डर करने वाले को जेल में डाल दिया है। यानी बिहार पुलिस ऐसा बता रही है, बिहार के कुछ लोग ऐसा बता रहे हैं कि एक ऐसा यूट्यूबर है जो मर्डर किया हो, जो रेप किया हो, पूरी पुलिस उसके पीछे लग गई। इन पर हम चर्चा करेंगे। क्या लगता है आपको बिहार में अगर कोई गरीब का आवाज़ उठाएगा तो उस पर तुरंत एफआईआर, तुरंत तुरंत टीम बन जाएगी, तुरंत उनको पकड़ के जेल में डाल दिया जाएगा?
बिल्कुल, ये यही चीज़ें हमारे बिहार में अभी चल रही है। जो भी सत्य के लिए आवाज़ उठाता है उसकी आवाज़ को दबाने के लिए इनकी लाठियाँ में बहुत ताकत हो जाती है। मनीष कश्यप जी अपने धर्म का पालन किए हैं, संविधान का पालन किए हैं और कानून की रक्षा किए हैं। उन्होंने अपने आप को सरेंडर किए हैं। हम ये कहना चाहते हैं कि क्या उन वो रेप किए थे या क्रिमिनल थे वो, किस चीज़ के लिए उन्हें उनके घर पे कुर्की जब्ती हुई इतनी फास्ट? आखिर वो छुपे हुए तो नहीं थे, वो तो बोल ही रहे थे कि आप जब बोले तब हम सरेंडर करने के लिए तैयार हैं, फिर कुर्की जब्ती क्यों? ये सोची समझी पूरी बिहार में साजिश चल रही है। और मनीष कश्यप एक पत्रकार हैं और उसे यूट्यूबर बोले चाहे जो भी बोले, हमारे देश के एक वरिष्ठ पत्रकार रवीश कुमार जी एक समय में पूरे देश के एक जाने माने पत्रकार थे और हैं, उनको विदेश तक सम्मानित किया गया था, लेकिन आज उनको एक यूट्यूबर बना के रख दिया। क्या उसको हम लोग पत्रकार नहीं कहेंगे? जो हमारी आवाज़ को, जो जनता की आवाज़ को सरकार तक पहुंचाने का काम करता है, जरिया बनता है, उसे तो हम पत्रकार ही कहेंगे।
आज मैम एक बात है, आज बिहार की जनता से हम पूछना चाहते हैं, एक समय ऐसा था कि गरीब की बच्ची का रेप हो जाता था, एफआईआर नहीं लिखा जाता था। एक समय ऐसा था मर्डर हो जाता था, एफआईआर नहीं लिखा जाता था। एक Son of Bihar जिसे मनीष कश्यप कहते हैं, उसकी वजह से लोग निडर बने और लोग एफआईआर करने जाते हैं, उसकी वजह से जाते हैं। आज उन पर टीम बन गई। इतना फास्ट अगर और भी केस में काम करती बिहार पुलिस, क्या बिहार की गरीब जनता परेशान रहती इसमें?
मैं यही चीज़ कहना चाहती हूँ कि हम लोग दिन रात मेहनत करते हैं फील्ड में, और अभी 22 महीना की बेटी के साथ रेप हुआ है, कितनी दहेज उत्पीड़न वाला मामला है जो हम लोगों के सामने है, कितना मर्डर हुआ है, और हम लोगों की एड़ी चोटी घिस जाती है थाना दौड़ते दौड़ते, या उस जो पीड़ित परिवार होता है उसके परिवार के लोग दौड़ते दौड़ते ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन उसका एफआईआर तक थाना में जो है सो दर्ज नहीं हो पाता है। और दर्ज होता है तो हमारे प्रशासन इतना मरा हुआ है कि उसमें इतना ताकत नहीं है कि वो रेपिस्टर को पकड़ सकता है या वो क्रिमिनल को पकड़ सकता है या वो मर्डर जो करने वाले हैं उसको पकड़ सकता है, उसमें उतनी ताकत नहीं होती है। लेकिन एक Son of Bihar जो पूरे देश का आवाज़ बना है, जो बिहार का आवाज़ बना है, जनता की सुख दुख के लिए हमेशा 24 आवर खड़ा रहा था, आज उसके पे टीम बन गई, उस पे एफआईआर हो गया। मैं यही कहना चाहती हूँ कि उन तमाम जो समाचार पत्रों के द्वारा जानकारी मिली थी हमारे माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को, उन पे एफआईआर क्यों नहीं हुआ? राजद के पूर्व सांसद जो ट्विटर पे ट्वीट किए थे उन पे एफआईआर क्यों नहीं हुआ? पप्पू यादव जो ट्विटर पे ट्वीट किए थे उन पे एफआईआर क्यों नहीं हुआ? तमाम जो प्रिंट मीडिया है उन्होंने ट्वीट किया था, उन्होंने छापा था, दैनिक जागरण, दैनिक भास्कर, हिंदुस्तान, तमाम मीडिया बंधु जो, जो प्रिंट मीडिया वो अपने खबर को प्रमुखता से आवाज़ उठाई थी, उन पे एफआईआर क्यों नहीं हुआ? और जब ट्विटर पे जब ट्वीट हुआ है उसके बाद ही मनीष कश्यप जी तमिलनाडु गए हैं, और अभी चोर की तरह नहीं गए हैं, एयरपोर्ट पे कुछ मीडिया बंधुओं ने उनका बाइट भी लिया है, तो वो सोची समझी साजिश कैसे हो सकती है?
वहाँ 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 जाकर उन्होंने ये भी न्यूज़ चलाया है कि नेता से नाराज है बिहार की जनता। वहाँ जाकर उन्होंने ये नहीं चलाया है कि वहाँ काट ही रहे हैं जनता।
बिल्कुल बिल्कुल यही चीज़ें उन्होंने कही भी है। देखिए, जैसे हमारे बिहार में सब जानते हैं कि शराब नहीं बिक रहा है, जानते हैं ना अच्छी तरह से शराब नहीं बिक रहा है, उसी तरह हमारी बिहार के मजदूरों की पिटाई और देश में या और राज्य में नहीं हो रही है। जैसे शराब नहीं बिक रहा है वैसे ही हमारी बिहार मजदूरी भाई को वहाँ पे बाहर में कोई आ, कुछ किसी तरह का उस पर कोई आरोप नहीं हो रहा है, कोई प्रति आरोप या मारपीट नहीं या कोई दंगा नहीं हो रही है, यही मान रहे हैं हमारे लोग। क्योंकि यहाँ पे जो लोग हैं जो सत्य के लिए खड़े होते हैं, उनके कुछ लोग जो पार्टी के लोग होते हैं उनके ऊपर पट्टी लगी रहती है। उनको ये समझना होगा कि जब आप पे दुख का पहाड़ टूटेगा ना तो कोई नेता काम नहीं आएगा, तब वही पत्रकार काम आता है और वही समाज का लोग काम आता है। आज वही लोगों को आपने अंदर करवा करके आप लोग खुशी मना रहे हैं, तो याद रखिए वो शेर कहीं गया नहीं है, वो शेर आएगा और फिर उसी जोश के साथ, दोगुना एनर्जी के साथ, और वो लड़ेगा और वो जवाब करेगा। हम कहते हैं कि आपके विधानसभा में न जाने कितने मर्डर करके बैठा हुआ है, कुछ विधायक उसमें से न जाने कितने रेप करके बैठे हुए हैं, कितने मर्डर किया है, कितने पे न जाने कितने मुकदमे दर्ज हैं। क्यों नहीं आप उस पर एफआईआर करते हैं? क्यों नहीं उसका सदस्यता जो है सो आप रद्द करवाते हैं? उसको अपने विधानसभा में बैठा करके तालियां बजवाने का काम करते हैं। और यहाँ पे जो जनता की आवाज़ उठा रही है, सत्य के लिए लड़ रहा है, जनता के हक के लिए लड़ रहा है, आप उसको अंदर करवाने का काम कर रहे हैं। तो ये चापलूसीगिरी नहीं चलेगी।
ये राजतंत्र नहीं, ये लोग अपना राजतंत्र बना के रख लिया है। ये लोकतांत्रिक देश है, लोकतांत्रिक देश में ये राजभोग बना करके रखे हुए हैं और जातिवाद ये एक मोह दे रहे हैं। हम ये कहना चाहेंगे कि जातिवाद के लिए आप लोग लड़िए मत, क्योंकि जब आपके साथ कुछ घटना घटित होती है तो वो ये नहीं देखते कि कौन से जात ने किया। जो भी करता है उसका कोई जात, कोई धर्म, कोई मजहब नहीं होता, सिर्फ वो दरिंदगी होती है और दरिंदा होता है। तो ये कोई क्रिमिनल, कोई रेपिस्टर या कोई बड़ा ये वो नहीं था जो इनको अंदर कर दिया गया।
नहीं, ऐसा लग रहा है कि मनीष कश्यप ने बिहार सरकार पर बम मार दिया और उनको पकड़ के बंद कर दिया, यानी चार दिन में ही सारा चीज हो गया।
बिल्कुल बिल्कुल। आप बताइए ना, हम तो बिहार प्रशासन को कहना चाहेंगे कि आपको तो बहुत बड़ा मेडल मिलने वाला है, आपको मेडल मिलने वाला, क्योंकि आपने देश के इतने बड़े आतंकी को पकड़ने का काम किया है कि आपको सैल्यूट करते हैं बिहार के जनता और आपको नमन करते हैं कि आपने जो काम कर दिखाया, शायद पता नहीं नौ देश के मुल्कों भी ये काम नहीं कर पाता जो आपने कर दिखाया। शर्म आनी चाहिए, जिस पे आपकी लाठियाँ बोलनी चाहिए, जिस पे आपकी वर्दी की द-, वो ताकत देखनी चाहिए, उस पे आपकी दिखती नहीं है। अरे जो प्रशासन है उनको, अ, ले गया है थाना में, वो लोग तो सेल्फी लिए हैं उसके साथ।
बिल्कुल बिल्कुल सेल्फी लिए हैं।
मैं ये कहना चाहती हूँ कि बिहार प्रशासन जो आज उनके, उनके साथ उनको अंदर ले जाने का काम किए हैं, वही प्रशासन उसके साथ सेल्फी लेने का भी काम किए हैं। तो वो बिहार का हीरो है, शेर है और शेर ही रहेगा, चाहे रवि भट्ट हो, राकेश तिवारी हो और मनीष कश्यप हो। अगर पत्रकार झुक जाएगा तो जनता की आवाज़ दब जाएगी और ये जनता की आवाज़ हम लोग दबने नहीं देंगे, लड़ेंगे, हर हाल तक लड़ेंगे।